Hello my dears, how are you? I hope you feeling so very good. स्वागत है आपका आपके ही चैनल BIOLOGY FACTS में। मैं प्रथम मुझे जुड़ा हूं आपके साथ इस वीडियो में। सो माय डियर, आज इस वीडियो में हम शुरू करने वाले हैं हमारा बहुत ही ज़्यादा important topic of chapter six molecular basis of inheritance. So आज एक नया टॉपिक लेकर आए हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है एग्ज़ाम के लिए या फिर अपनी डेली लाइफ के लिए, है ना। तो हमें, मैं जैसे मैं कहता हूँ कि बायोलॉजी तो ऐसा सब्जेक्ट है कि हमें पता ही होना चाहिए इन चीज़ों के बारे में कि हमारी बॉडी में चल क्या रहा है, है ना। सो दैट्स वाई आज एक नया टॉपिक लेकर आए हैं। सो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। That your topic name is experiment है, जो हमारा सिक्स चैप्टर का है। That experiment name is GRIFFITH experiment, है ना। GRIFFITH EXPERIMENT है और GRIFFITH TRANSFORMING PRINCIPLE भी कहा जाता है इसे, है ना। और इसके अलावा अगर मैं बात करूँ सीधी सीधी हिंदी में कहूँ तो कि हमें कैसे पता लगा कि DNA ही हमारा GENETIC MATERIAL है, वो चीज़ इस एक्सपेरिमेंट से पता चली। सो ग्रिफिथ जो थे, साइंटिस्ट थे, है ना, तो उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया। उन्होंने एक्सपेरिमेंट कैसे किया पहले हम वो जानेंगे, फिर उसके बाद हम ये देखेंगे कि DNA को ही GENETIC MATERIAL क्यों कहा गया, DNA ही हमारा GENETIC MATERIAL क्यों है। पहले बात ये तो समझ आओ कि जो DNA है वही हमारा GENETIC MATERIAL है। अब हम वो जानेंगे कि वो हमारा GENETIC MATERIAL क्यों है, ठीक है। So that it's your experiment, that it's your GRIFFITH EXPERIMENT which is also you known as GRIFFITH TRANSFORMING PRINCIPLE. And now start. So जो GRIFFITH EXPERIMENT है, जैसे कि ग्रिफिथ का पूरा नाम क्या है, फ्रेडरिक ग्रिफिथ, ठीक है, एक्सपेरिमेंट। ओके, जो ये जो एक्सपेरिमेंट हुआ था, ये जो हमारा एक्सपेरिमेंट था ये हुआ था 1928 में। कहाँ बच्चे, ये हमारा हुआ था 1928 में। और जो ये एक्सपेरिमेंट है, इन एक्सपेरिमेंट में उन्होंने क्या किया था, इस एक्सपेरिमेंट में उन्होंने क्या देखा था, इस एक्सपेरिमेंट में उन्होंने दो चीज़ें ली थी। एक तो लिया था pneumonia causing bacteria. Pneumonia causing bacteria आपको पता ही है, जब हम हमने स्पेशल निमोनिया पे एक वीडियो भी की है, है ना, हमने निमोनिया का जो मतलब कि कैसे सिम्टम्स है ये सारी चीज़ें हमने पढ़ी हैं। और वहाँ पर हमने पैथोजन भी पढ़ा था जो कि निमोनिया का था, जिसका नाम था स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया। स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया बच्चा, स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया, ठीक है। तो ये था एक, उन्होंने ये लिया निमोनिया कोजिंग बैक्टीरिया जिसका नाम है स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया। और दूसरी तरफ उन्होंने लिए बहुत सारे माइस, जाने की बहुत सारे चूहे, ठीक है। तो उन्होंने दो चीज़ें ली और इससे उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया। सो नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो जब उन्होंने लिया स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया तो उनकी उन्होंने दो टाइप्स ली, एक ली एस टाइप, एक ली आर टाइप, ठीक है। एस टाइप ली, एक ली आर टाइप। और ये एस टाइप और आर टाइप, आर टाइप क्या है, ये स्ट्रेन है, ये स्ट्रेन है, ये किसके लिए है एस टाइप और आर टाइप, ये जेनेटिक वेरिएशन के लिए है, ठीक है। सो ये स्ट्रेन्स हैं एस टाइप और आर टाइप, ठीक है, और ये जेनेटिक वेरिएशन के लिए है। इसमें क्या होता है कि जो एस टाइप है, जो उन्होंने एस टाइप ली वो थी विद म्यूकस। म्यूकस क्या होता है बच्चा, म्यूकस होता है हमारा एक लिक्विडिक मटेरियल, है ना। अगर मैं सिंपल भाषा में कहूँ, इसमें जो लिक्विड ज़्यादा होता है और लगा लो कि 95% लिक्विड होता है म्यूकस में, बाकी सारी हमारा प्रोटीन, DNA ये ऐसी चीज़ें होती हैं, उसे म्यूकस कहा जाता है, ठीक है। तो जो एस टाइप है वो म्यूकस कोटिंग के साथ था, बट अगर मैं आर टाइप की बात करूँ वो विदाउट म्यूकस कोट के था, विदाउट म्यूकस कोट के साथ था, इसमें वो म्यूकस था ही नहीं, बट इसमें था, ठीक है। इसमें क्या था, ये सिंपल सी बात है, अगर देखो लिक्विड ज़्यादा होगा तो वो क्या होगा, वो स्मूथ ही होगा, शाइनी कॉलोनीज होंगी, ठीक है। वो स्मूथ ही था और शाइनी कॉलोनीज थी, ठीक है। और मैं दूसरी तरफ अगर बात करूँ वो क्या था, ये हमारा आर टाइप का था, रफ था, रफ कॉलोनीज थी यहाँ पर, रफ कॉलोनीज, ठीक है, यहाँ पर स्मूथ कॉलोनीज, ठीक है। So very simple, S type और आर टाइप स्ट्रेन्स थी, और उन जो एस टाइप और आर टाइप स्ट्रेन्स थी, तो जो एस टाइप थी वो सिंपली विद म्यूकस कोट थी, तो वो स्मूथ थी। और दूसरी तरफ अगर आर की बात करूँ, आर से मतलब याद रखो एस से स्मूथ, are से रफ, ठीक है। सो आर में क्या था, विदाउट म्यूकस कोटिंग थी, और from that's why they make rough colonies, तो इसी वजह से वो क्या कर रहा था, वो रफ कॉलोनीज ही बना रहा था, ठीक है। सो नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो अब उन्होंने एक्सपेरिमेंट को करना शुरू किया। तो उन्होंने एक्सपेरिमेंट में क्या किया, पहले तो अभी तक हमने ये देखा है कि हमने क्या क्या लिया एक्सपेरिमेंट में, कौन कौन सी चीज़ें ली, है ना। तो अगर अब हम बात आगे बढ़ाते हैं कि उन्होंने अब ये कैसे किया, उन्होंने देखो एस टाइप और आर टाइप दो स्ट्रेन्स ली थी, आपको ये तो पता लग गया है, है ना। तो देखो कि जब एस टाइप स्ट्रेन ली उन्होंने, ठीक है, उन्होंने क्या किया, मैंने कहा था कि ना एक बैक्टीरिया लिया उन्होंने, उन्होंने दूसरी तरफ एक माइस, माइस लिए बहुत सारे चूहे हैं ना, चूहे लिए उन्होंने क्या किया, एस टाइप स्ट्रेन ली, ठीक है बच्चा। सो जब उन्होंने एस टाइप स्ट्रेन ली, पहले उन्होंने एस टाइप स्ट्रेन को उठाया, मैंने कहा था ना कि जो स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया है उनकी दो टाइप्स थी, एस टाइप और आर, आर टाइप, है ना, एस टाइप। तो अब क्या है कि फर्स्टली उन्होंने एस टाइप स्ट्रेन को उठाया और उन्होंने इंजेक्ट कर दिया एक चूहे के अंदर, इंजेक्ट इनटू माइस। क्या किया उन्होंने, इंजेक्ट कर दिया एक चूहे के अंदर। चूहे के अंदर जब इंजेक्ट किया तो वो क्या हुआ, चूहा मर गया। क्या हुआ बच्चा, चूहा मर गया। सो वेरी सिंपल, जब उन्होंने एस टाइप स्ट्रेन लिया, इंजेक्ट किया चूहे के अंदर, वो चूहा मर गया, ठीक है। और उसके बाद नेक्स्ट उन्होंने फिर दूसरी बार क्या किया, कहते चलो एक, एक बार हमने एस कर लिया, कहते अब हम आर टाइप को इंजेक्ट करके देखते हैं। तो उन्होंने क्या किया, आर टाइप स्ट्रेन को उठाया और उन्होंने फिर से इंजेक्ट किया माइस के अंदर। तो सिंपली माइस क्या हुआ, जीता रहा, माइस मरा नहीं, माइस जीवित रहा। तो इससे हमें क्या पता चल रहा है कि जो एस टाइप स्ट्रेन थी वो डेंजरस थी, वो हार्मफुल थी, है ना, वो क्या थी, हार्मफुल थी, हार्मफुल थी। और दूसरी जो स्ट्रेन थी वो सही थी, ठीक थी, नॉट हार्मफुल, नो हार्मफुल, है ना। ये जो ऊपर वाली हार्मफुल थी, नीचे वाली हार्मफुल नहीं थी। तो ठीक है जी। सो अभी तक हमने ये देखा। तो उसके बाद वो टीके नहीं, वो कहते ऐसा नहीं, अब आगे वो बढ़े, उन्होंने क्या किया, उन्होंने एस टाइप स्ट्रेन को ही उठाया और एस टाइप स्ट्रेन में से जो बैक्टीरिया थे मारने वाले उनको किल कर दिया, यानी कि हीट किल्ड कर दिया, गर्म कर दिया एस स्ट्रेन को, और उसमें से जो हार्मफुल बैक्टीरिया को मार दिया, है ना, मतलब हीट कर दिया सिंपली। और जब उन्होंने हीट करने के बाद, बैक्टीरिया के मरने के बाद इंजेक्ट किया तो क्या हुआ, माइस फिर से जीवित रहे, माइस को फिर से कुछ नहीं हुआ।
तो अब ये खुश हो गए, मतलब कि खुश तो हुए बट साथ में क्या हो गए, कंफ्यूज भी हो गए, है ना। वो देखो आगे थोड़ा सा अब क्या होगा, अब और ज़्यादा कंफ्यूजन होगी, ठीक है। एस स्ट्रेन है, एस स्ट्रेन में क्या हुआ, उन्होंने हीट किल्ड किया और इंजेक्ट कर दिया माइस के अंदर, तो माइस अब जीवित है, जबकि हमने देखा था कि एस स्ट्रेन हार्मफुल थी पर हीट करने के बाद वो जीवित है। तो अब देखो, अब उन्होंने क्या किया, अब देखो यहाँ पर क्या है, एस स्ट्रेन हीट किल्ड वाली है तब भी माइस जीवित है, और आर स्ट्रेन किया तब भी माइस जीवित है, है ना। तो उन्होंने क्या किया, अब कहते हैं कि हम एस स्ट्रेन हीट किल्ड, अ, जो हमने किया बनाया, है ना, और उसके बाद और जो आर स्ट्रेन वाले थे जहाँ पर दोनों तरफ ही क्या थे, माइस जीवित रहे थे, और उन दोनों उस, अ, जब माइस जीवित रहे तो उन्होंने क्या किया, फिर इस चीज़ को माइस के अंदर इंजेक्ट कर दिया, है ना। सो उस, उन्होंने क्या किया, पहले तो देखो एस स्ट्रेन वाले उठाया था, उससे क्या हो रहा था, माइस किल हो रहे थे। सेकंड उन्होंने क्या किया, आर स्ट्रेन को उठाया, तब भी, तब माइस जीवित रहे। तो थर्ड टाइप उन्होंने क्या किया, S strain with the heat killed, है ना, गर्म किया और बैक्टीरिया को किल किया, तो तब इंजेक्ट किया तो माइस फिर से जीवित रहे। तो उन्होंने क्या किया, जो जाम जहाँ पर मर नहीं रहे थे वो माइस जी रहे थे, ठीक है, डाई नहीं कर रहे थे, तो उन्होंने दोनों को मिक्स किया, एस स्ट्रेन हीट किल्ड पर प्लस आर स्ट्रेन को, ठीक है। तो अब वहाँ पर माइस को जब हमने इंजेक्ट किया, देन यहाँ पर क्या हुआ, माइस मर गए। तो भाई अब ये कंफ्यूज हो गए, हैरान हो गए, कंफ्यूजन हो गई, कंफ्यूजन हो गई, हैरान हो गए। वो कहते हैं ऐसा कैसे हो सकता है, ऐसा कैसे हो सकता है, जबकि हमने तो पहले देखा था तब तो जीवित रह रहे थे, अब मर क्यों गए। तो यहाँ पर कंफ्यूजन हुई, उन्होंने देखा कि कुछ तो है, कुछ तो है कि जो मतलब कि ऐसे कर रहा है, है ना। तो क्या था वो, वहीं पर वहाँ पर कंफ्यूजन आई। तो यहाँ पर क्या था कि जब उन्होंने ऐसा देखा तो उन्होंने देखा कि यहाँ पर जो एस स्ट्रेन थी जो कि पहले मर गई थी अब वो जीवित हो गई है, या फिर कुछ ऐसा हुआ कि जो एस स्ट्रेन है, जो हमारी आर स्ट्रेन है वो एस स्ट्रेन में कन्वर्ट हो गई। तो जब इन्होंने यहाँ पर देखा ना, तो अब सुनो थोड़ा सा ध्यान से, जब उन्होंने देखा कि माइस मर गए तो उन्होंने उनका GENETIC MATERIAL अंदर वाली जगह सारी चेकअप किया, है ना। तो जब चेकअप किया तो उन्होंने देखा कि जो हमारा एस स्ट्रेन है माइस के अंदर वो जिंदा है, मतलब कि जीवित है, उसमें एस स्ट्रेन आ गया, जबकि हमने तो एस स्ट्रेन का heat killed plus R strain को डाला था। पर कहते जब हमने चेकअप किया तो उसके अंदर एस स्ट्रेन आ गया। तो कहते अब यहाँ पर जब एस स्ट्रेन आया तो एस मतलब कि कुछ तो हुआ है ना कि यहाँ पर जो हमारा आर स्ट्रेन है या फिर एस स्ट्रेन इसमें कन्वर्ट, कन्वर्जन हो गई, हमारे आर स्ट्रेन में, आर स्ट्रेन एस स्ट्रेन में कन्वर्ट हो गया, यहाँ पर ट्रांसफॉर्मेशन हो गई, है ना। तो कहती है ट्रांसफॉर्मेशन क्यों हुई है, किस तरह हुई है, ये कहते हुई है, तो कहते ये हुई है तो आर स्ट्रेन यहाँ पर एस स्ट्रेन में ट्रांसफॉर्म हो गया, है ना। तो यही हुआ है सिंपल कि यहाँ पर हम जब कह रहे हैं कि एस स्ट्रेन बन गया फिर से, है ना, जो कि हार्मफुल था तभी माइस मर गया, है ना। तो यहाँ पर जब एस स्ट्रेन बना तो कहते हैं सिंपली आर स्ट्रेन से एस स्ट्रेन में कन्वर्ट हो गया, यहाँ पर ट्रांसफॉर्मेशन हो गई। सो ये ट्रांसफॉर्मेशन हुई बिकॉज ऑफ GENETIC MATERIAL. कहते हैं जब ये ट्रांसफॉर्मेशन हुई तो उन्हें ये तो पता लगा कि ये ट्रांसफॉर्मेशन हुई, और ये जो ट्रांसफॉर्मेशन हुई है ये सिंपली हमारे GENETIC MATERIAL की वजह से हुई है। किसकी वजह से हुई है? GENETIC MATERIAL की वजह से हुई है। ये ट्रांसफॉर्मेशन हुई GENETIC MATERIAL की वजह से हुई। तो अब देखने वाली बात ये थी कि ये GENETIC MATERIAL है क्या, तब उनको ये तो पता लग गया कि GENETIC MATERIAL की वजह से हुई, बट उनको ये नहीं पता चला कि GENETIC MATERIAL है क्या, है ना। तो इसी की खोज में वह निकल पड़े। तो उन्होंने देखा कि GENETIC MATERIAL है क्या, so don't know genetic material है क्या। तो इसीलिए आगे साइंटिस्ट आए, उन्होंने देखा, ठीक है। तो अब तक आपको समझ आ गया होगा कि हमने क्या देखा है। अब तक सिंपली हमने कुछ भी नहीं किया, सिंपली GRIFFITH EXPERIMENT को समझा। उन्होंने दो चीज़ें ली, एक निमोनिया एक माइस, उसमें स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया की दो टाइप्स ली, S strain, R strain, S type और आर टाइप स्ट्रेन, ठीक है। ये क्या था, जेनेटिक वेरिएशन लाने के लिए, मतलब कि ये स्ट्रेन्स थी, और इसमें हमने डिफरेंसेस का देखा और उन्होंने कैसे चूहों के अंदर एस स्ट्रेन को आर स्ट्रेन को डाला, है ना, S strain plus R strain दोनों को डाला, फिर कैसे मर गए, और मतलब कि यहाँ पर क्या हुआ, आर स्ट्रेन से एस स्ट्रेन में कन्वर्जन हुई, ट्रांसफॉर्मेशन हुआ, ये किसकी वजह से हुआ, GENETIC MATERIAL की वजह से हुआ। तो अब जाकर उन्हें मतलब कि लगा, कहते भी अब ये ट्रांसफॉर्मेशन हुआ GENETIC MATERIAL की वजह से हुआ। अब उन्हें ये नहीं पता कि GENETIC MATERIAL है क्या। सो नेक्स्ट हमारे आगे तीन साइंटिस्ट आए जिन्होंने इसके ऊपर बातचीत की, जिन्होंने उसके ऊपर एक्सपेरिमेंट किए, और वो साइंटिस्ट तीन साइंटिस्ट थे जिनका नाम क्या था, Oswald Overy, Oswald Overy, second name is Colin, Colin MacLeod, Colin MacLeod, and third one is MacLean McCaldy, ठीक है, मैकलीन मैकाल्डी, ठीक है, मैकलीन मैकाल्डी, ठीक है। सो ये थे, तो ये तीन थे, तीन थे जिन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था, ठीक है। तो इस इन्होंने क्या किया था, इन्होंने जब एक्सपेरिमेंट किया, ये तीनों साइंटिस्ट आए और इन तीनों ने कैसे एक्सपेरिमेंट किया, इन तीनों ने कैसे एक्सपेरिमेंट किया, इन्होंने देखा, इन्होंने सबसे पहले लिया प्रोटीएज, ठीक है, प्रोटीएज और डाइजेस्ट प्रोटीन, ठीक है, और माइस जी आ, मर गया यहाँ पर, ठीक है। इन्होंने सबसे पहले किया प्रोटीएज लिया और उसे आ, मतलब कि प्रोटीएज लिया और उसके बाद उसे डाइजेस्ट करवाया, है ना। यहाँ पर क्या हुआ, digest protein and then mice जी आ, मर गया, ठीक है। उसके बाद उन्होंने आर एन एज लिया, उसके बाद आर एन एज के केस में भी क्या हुआ, माइस मर गया। बट थर्ड केस में उन्होंने क्या करवाया कि जब डीएनएज लिया और, और उसे डाइजेस्ट करवाया, देन यहाँ पर ट्रांसफॉर्मेशन हो गई और माइस जीवित रहा। और जब मतलब कि पहले उन्होंने प्रोटीएज लिया, उसके बाद R N As, then third is DNase, ठीक है। पहले प्रोटीएज, प्रोटीएज लिया और उसके बाद डाइजेस्ट करवाया चूहे के अंदर, तो चूहा मर गया। थर्ड उन, सेकंड उन्होंने आर एन एज लिया, डाइजेस्ट करवाया आर एन ए, तो उसके बाद ये माइस में मर गया, माइस इसमें भी मर गया। पर थर्ड केस में उन्होंने क्या किया, डीएनएज लिया और उसे डाइजेस्ट करवाया, ठीक है। देन उसके उसमें क्या हुआ कि यहाँ पर नो, नो ट्रांसफॉर्मेशन, यहाँ पर ट्रांसफॉर्मेशन नहीं हुई। यहाँ पर कहते हैं ना कि आर स्ट्रेन एस स्ट्रेन में नहीं बदला, वही थी ना ट्रांसफॉर्मेशन। क्या था ट्रांसफॉर्मेशन? था सिंपली आर स्ट्रेन का एस स्ट्रेन में बदल जाना, और एस स्ट्रेन हार्मफुल था, और यहाँ पर ट्रांसफॉर्मेशन हो गई फर्स्ट केस में, दूसरे केस में भी बदल गया, बट तीसरे केस में बदला नहीं, तीसरे केस में no change, no change. So that's why वो जीवित रहा, वो मरा नहीं। सो जब मरा नहीं तो हम कह सकते हैं कि यही हमारा मेन पॉइंट है, यही हमारा DNA ही हमारा मतलब कि प्रोटीन है, है ना, यही है हमारा मेन।
शक्तिमान ही गंगाधर है, गंगाधर ही शक्तिमान है, ठीक है। सो यही चीज़ है। सो वेरी सिंपल। अब हमें पता लग गया कि DNA ही क्या है, मतलब कि हमारा मेन है, DNA ही हमारा GENETIC MATERIAL है, GENETIC MATERIAL है, ठीक है। सो वेरी सिंपल। सो तो जो तीन साइंटिस्ट थे उन्होंने मिलकर देखा कि हाँ भाई यही है हमारा जो GENETIC MATERIAL। तो इस प्रकार, इस प्रकार हमें पता चला कि हमारा GENETIC MATERIAL कैसे बना, कि हमारा GENETIC MATERIAL DNA ही है। कैसे पता चला? इस प्रकार पता चला, ऐसे एक्सपेरिमेंट हुए, मतलब कि ये कुछ मतलब कि काफ़ी टाइम चलता रहता, मतलब कि चलता रहते हैं ऐसे एक्सपेरिमेंट्स, और then उसके बाद कंक्लूजन निकलता है, और कंक्लूजन निकला DNA is a hereditary material, DNA ही हमारा GENETIC MATERIAL है। So that's it's your conclusion. Okay, so very simple, समझ आ गया होगा। मतलब कि देखो समझने की बात है कि पता तो हमें सिर्फ तीन साइंटिस्ट ने बताया ना, बट जो हमारे GRIFFITH थे अगर वो शुरुआत ही ना करते तो हमें पता नहीं चलता कि DNA ही हमारा GENETIC MATERIAL है ना। सो उन्होंने किया, उन्होंने बताया, पढ़ा, समझा, है ना, इंटरलिंक्ड था उनका वर्क सारा। सो दैट्स वाई, ठीक है। सो इसे GRIFFITH EXPERIMENT कहा जाता है, क्योंकि अगर वो शुरू ही ना करते तो वर्क होता ही ना आगे, ये तीन साइंटिस्ट बढ़ते ही ना। सो दैट्स वाई उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया, पढ़ा, समझा, देन वो आए, है ना। सो यही था हमारा आज का वीडियो, यही था हमारा GRIFFITH EXPERIMENT, यही था हमारा GENETIC MATERIAL DNA। कैसे पता चला आपने समझ लिया होगा, पढ़ लिया होगा। सो इसके अलावा और कुछ इसमें है नहीं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, एक अच्छी वीडियो के साथ। तब तक के लिए okay, bye bye friends, tata, okay bye bye dear.